जय माता दी, Radhe Radhe. आज दीपक में फूल बनने की सत्यता, असत्यता, झूठ, सत्य, विश्वास, अंधविश्वास के बारे में बात करेंगे। कई कमेंट्स आते हैं या पर्सनल भी लोग कहते हैं कि यह सब झूठ है, ऐसा कुछ नहीं होता, ये एक सामान्य प्रक्रिया है, भगवान कोई संकेत नहीं देते, ये तो बात ही है जो इस तरह से बन जाती है। कैसे बन जाती है, मैं यह पूछना चाहूँगी। सबसे पहले कहना चाहूँगी, जिस जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। जिसकी जैसी भावना होती है वैसा ही उसे भगवान का स्वरूप देखने को मिलता है। भले ही वह भगवान को किस रूप में देखना चाहता है, किस स्वरूप में देखना चाहता है, यह उसकी नज़रों का खेल है, यह उसके मन का खेल है, उसका विचार है, उसका व्यक्तित्व है। भगवान इस दुनिया में हैं अभी तक कई ऐसी, जब से कोविड आया है धरती पर, कोरोना वायरस आया है, तब से तो इंसान की जो है औकात याद दिला दी है। मैं यह क्या कहूँगी कि भगवान ने कि तेरी शक्ति सब कुछ नहीं है, मैं हूँ ऊपर से करने वाला। लोगों के पास बेड उपलब्ध नहीं थे, सांस लेने के लिए हजारों करोड़ों की ऑक्सीजन खरीदी जा रही थी, तब भगवान को सबने याद किया था। परंतु जब इंसान घमंड में होता है, अंध शक्तियों में होता है, तब वह कहता है कि भगवान नहीं होता, भगवान के संकेत नहीं होते, दीपक में फूल इत्यादि नहीं होता। तो आप बताइए, ज्वाला माता के बारे में आपने सुना होगा, हिमाचल में जो स्थित है, उनका स्वरूप कैसे अकबर ने, अकबर का घमंड चूर हुआ था। वह अपनी सेना को लेकर माता ज्वाला के भूगर्भ में जाने का प्रयास किया कि आखिर यह ज्वाला कैसे जल रही है, यह ज्वाला अभी तक कैसे जल रही है। अपनी अक्षुणी सेना लेकर गया, अपना पूरा प्रयास कर दिया, पूरी उसने साइड से, बाईं साइड से आप अब भी देखते होंगे कि एक नहर बनती है, उस नहर के माध्यम से उसने नहर को बनवाया और नहर के माध्यम से भूगर्भ में जाने की कोशिश करी, परंतु वह कामयाब नहीं हो पाया। आपने सुना होगा, किताबों में यह बातें पढ़ी होंगी, आप पढ़ भी सकते हैं दोबारा भी, कि वह माता रानी के चमत्कार देखकर, माता रानी की शक्तियाँ देखकर जो है नतमस्तक हो गया और सवा मन के सोने का छत्र लेकर माता रानी को चढ़ाने पहुंचा। परंतु माता रानी ने उसके घमंड को ऐसा चूर किया, उसकी शक्तियों को ऐसा चूर किया, वह मुसलमान होकर भी हिंदू धर्म को न मानने वाला होकर के माता के चरणों में गिर पड़ा। माता रानी ने उसका जो छत्र था वह अस्वीकार कर दिया, सोने का जो था वह धातु के रूप में बदल गया, यह माना जाता है। तो आप किस तरह से कह सकते हैं कि माता आपको दीपक में फूल बनाकर दर्शन नहीं दे रही हैं, आपके इष्ट जो है दीपक में फूल कुछ नहीं होता। कलयुग में तो विशेष रूप से जब से कोरोना काल धरती पर आया है, भगवान के प्रति आस्था दुगनी चार गुनी हो गई है। भगवान है जो ऑक्सीजन का निर्माण कर रहा है, हमारे आसपास रह रहा है। ऑक्सीजन की जो बोतलें हैं उन्हें खरीदने के लिए, बेड खरीदने के लिए लोगों की लाइनें लग पड़ी थी, हजारों लाखों की संपत्ति ऐसे ही लुट गई थी, परंतु उस भगवान के आगे जीवन मरण उसके संकेतों को कोई झुटला नहीं सकता। ज्वाला माँ के बारे में या अन्य देवी देवताओं के बारे में आपने सुना होगा। अमरनाथ की क्या ऐसे ही आप कहेंगे कि दीपक में फूल कुछ नहीं होता, यह सामान्य प्रक्रिया है, परंतु आप बताइए कि बर्फ़ जन जमना भी तो हमारे फ्रिज में भी तो बर्फ़ जम जाता है, परंतु वह बर्फ़ पूजनीय कैसे हो जाता है? एक बात बताइए। अमरनाथ में अमरनाथ में दो कबूतरों के जोड़े को इतना शुभ क्यों माना जाता है, उनको नीलकंठ क्यों कहा जाता है? आप बताइए। तो आप इनके सवालों के जवाब दे सकते हैं तो यह भी बता दीजिए कि आज़ादी के बाद कई लोग भूगर्भ में जो है वैज्ञानिक तंबू गाड़ कर खड़े हो गए थे ज्वाला की जड़ तक पहुंचने के लिए, परंतु कोई एक अंश नहीं मिल पाया था। तो यह भी बता दीजिए कि यह क्यों नहीं हुआ था, क्यों आज तक जो है वह अग्नि जल रही है, वह ज्वाला जल रही है। साथ ही आपने वैष्णो देवी का नाम सुना होगा, वह अखंड ज्योत क्यों जलाई जाती है, उसके पीछे क्या कारण है। साथ ही यह भी बता दीजिए कि केदारनाथ में इतनी सारी आपदा आई, सिर्फ शिवलिंग कैसे बच गया। इन सारे सवालों का जवाब दे दीजिए तो हमारी भक्ति और आस्था का भी आपको जवाब मिल जाएगा। जो हम सब मानते हैं कि दीपक में फूल बनता है, भगवान हमारे आसपास है, हमें शुभ संकेत दे रहे हैं, हम तो मानेंगे, हम तो इस बारे में ज़रूर अपने भगवान से प्रसन्न होंगे, उसकी जो संकेत है उसे मानने की अवश्य कोशिश करेंगे, क्योंकि भगवान है, वह हमारी भक्ति है, जो शक्ति है, हमारे जप तप है, हमारे दान है, हमारे पुण्य हैं, जो भगवान हमारी जो लीलाएं हैं, भगवान हमें संकेत दे रहे हैं। हम अपनी पूजा से उन्हें अपने पास बुलाने का प्रयत्न कर रहे थे और आगे भी करेंगे। हमारे कर्म हैं जो हमें अवश्य करने हैं। यह आपके हाथ में है कि आप दीपक में फूल बनता है या न बनता है, यह मानिए। हम तो अवश्य मानेंगे। हम जब जप करते हैं, तप करते हैं, तब भगवान हमारे साथ होते हैं और हमें दीपक में फूल बनाने के दौरान शुभ संकेत देते हैं। यह आपकी भावना है, आपको क्या मानना है, यह हमारी भावना है। यह सच्चे भक्त, हम सब भक्तों की मान्यता है कि दीपक में फूल बनता है, भगवान हमें शुभ संकेत देते हैं। श्री अनिरुद्धाचार्य महाराज का आपने नाम सुना होगा। हम लोग तो चलो ज़्यादा जानकार नहीं है, अपने आप को कभी भी उच्च नहीं समझना चाहिए, हमेशा नीचे ही बना रहना बेहतर होता है। ज्ञान कितना भी हो जीवन में, परंतु ज्ञानियों से हमेशा नीचे बनने में ही बहुत कुछ सीखा जा सकता है। अभी उनका, उनके पास एक भक्त का कमेंट्स आया था तो उन्होंने भी यही कहा था कि दीपक में फूल बनता है तो यह शुभ संकेत है, भगवान आपकी पूजा को स्वीकार कर रहा है। तो आप भक्तजन बताइएगा कमेंट्स करके आपके एक्सपीरियंस क्या हैं। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। वीडियो आपके लिए यूजुअल रही हो तो ये मेरे पर्सनल विचार थे, आप बताइएगा ज़रूर। अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय माता दी।